नमस्कार आप देख रहे हैं जियो भी निस्तो वक्त हो गया है सुबह की ताजा बड़ी खबरों का तो उससे पहले यदि आप हमारे चैनल पने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरू सिद्बा दे ताकि हम जो भी वीडियो डाले आप तक पहले अमेरिका के कारोबारियों ने वैंकटेस्वर मंदीर में 14 कड़ों रुपए के दान पर रखी सर्थ आंद परदेश के बैंकटेस्वर मंदीर में दान देने वाले पहले अमेरिका के कारोबारियों ने अपना नाम बताने से मना किया है रख्षा मंत्री राजना सिंग ने पुरुस सेनकर्मियों को दि चाइल केर लीव की मंजूरी सिंगल पुरुष सैने कर्मी और रक्षा बलो की महिला अधिकारी भी 40% विकलांगता वाले बच्चों के मामले में CCL की सुविधा का लाव ले सकेंगे और इसके लिए बच्चों की कोई सीमा नहीं होगी रक्षा मंतरी राजना सिंग ने इसकी मंजूरी दे दी है राज ठाकरे ने बाढ़ की वज़े से महराष्ट विधांसबा चुनाव टालने की मांकी है राज ठाकरे ने कहा है कि सितंबर में अचार संहिता लागू हो जागी और सरकार इसका हवाला दे करके राहत कारे रोक दी है उन्होंने चुनाव अस्थगित करने के लिए निर्वाचन आयोग में दखल देने की मांकी है पूमर अब्दुल्ला की पार्टी नेशनल कॉन्फरेंस के नेता अकबर लोन और हसनायन मसूदी ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाहिर की है उन्होंने जम्मू कस्मीर में अनुशे 370 हटाय जाने के केंद सरकार के फैसले की चुनोती दी है और साथ ही सुप्रीम कोर्ट से अनुरोध किया है कि वह जम्मू कस्मीर पुनर गठन अधिनियम 2019 को अस्वविधानी घोसित करने के संबध में लिगदेश जारी करे पाकिस्तानी आतंकी संगटन भारत में आतंक फैलाने के लिए अफगान लड़कों की मतत ले सकते हैं देश की कुफिया एजेंसी को आतंकी गतवीधियों के बारे में इंपुट मिली है इसके मताबिक ईद से लेकर के स्वतन्ता दिवस्तक बड़ी तबाही भैलाने की यूसना है कुफिया एजेंसियों ने जो दस्ताविध जारी की है उससे साफ पता चलता है कि ईद पर वारदात करने के जिम्मेदार पाकिस्तान ने आयसायत लड़कों को सौप दिया है जम्मू कस्मीर के राजपाल तत्यपाल मलिक ने कहा है कि हालत को लेकर के बड़ा बयान दिया है उन्होंने अस्थानिये लोगों को भरोसा दिला है कि वह बड़ी संख्या में धूमधाम से इद का तेवार मना पाएंगे राजपाल ने कहा है कि जम्मू और कस्मीर में लोगों को कोई दिकत नहीं हो रही है बैंक और A.T.M. खुले हैं 15 अगस की तयारिया भी सुचारू रूप से चल रही है पाकिस्तान को एक बार फिर लगया है बड़ा जटका अमेरिका के बाद अब रूस ने कस्मीर मुद्दे पर भारत का समर्थन किया है रूस ने कहा है कि भारत ने समभ्धानिक दैरे में रहकर के जम्मु कस्मीर पर फैसला लिया है रूस के विदेश मंतराले के मुताविक भारत ने जम्मु कस्मीर को लेकर भी बड़ा फैसला लिया है वह समयधान के मुताबिक है सेज लहरो तुफानों के बीच भी सांत रहे पीएम नरेंद मोदी बेयर ग्रिल्स ने की तारीफ प्रधानमती नरेंद मोदी डिसकवरी चैनल के पॉप्लर सो मैन वर्सेस वाइल्ड के होस्ट बेयर ग्रिल्स के सांख नजर आने वाले हैं प्रधानमती नरेंद मोदी सांख बेयर ग्रिल्स का एपिसोड 12 अगस्त को डिसकवरी चैनल पर ओन एयर होगा सो के ब्रोडकास्ट होने से पहले होस्ट बेयर ग्रिल्स ने अपने इंटर्विव में परधानमति नरेद मोधी के बारे में कई दिल्चस्प बातें सेर की है तेरा भारतिय राजनाइकों को परिवार के साथ छोड़ा पाकिस्तान जम्बु कस्मीर से अनुशे 370 हटाए जाने के बाद पाकिस्तान ने भारत के साथ राजनाइक संबंदों में कमी लाने का एलान किया था इस क्रम में अभी तक 13 भारतिय राजनाइक अधिकारियों और करमचारियों अपने परिवार के साथ पाकिस्तान छोड़ चुके हैं माहरास केरल करनाटक समेत कई राजियों में 12 और 12 ने तबाही मचा दी है पिछले 3 दिनों में 100 से ज़्यादा लोगों की जान जा चुकी है अकेले केरल में 40 से ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है सभी राजियों में rescue operation जारी है हजीहत होने पर बोले CM मनोहर लाल खटर कस्मीर की लड़किया मेरी बेटिया है हर्याना के मुख्यमंतरी मनोहर लाल खटर ने बिवादित बयान पर सफाई देते हुए कहा है कि मैं कस्मीर की लड़कियों को अपनी बेटी मानता हूँ मेरा आसे कोई गलत टिपणी करने नह प्रेंद मोधी सरकार का पूरा चूर अब कस्मीर में हालात समान करने पर है। ननकाना साहिब अमरित सर बस सेवा को भी रोक दिया गया है। राजस्थान से राजसभा जाएंगे मनमोहन सिंग 13 अगस्त को दाखिल करेंगे नमांकर। पूरु प्रधान मंतरी मनमोहन सिंग को कॉंगरिस राजस्थान से राजसभा के लिए पार्टी की तरफ से उमिद्वार होंगे। वह इस महीने की तेरा तारिख को नमांकर दाखिल करेंगे। झाल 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 झाल